डियर स्टूडेंट्स, मैं पीयूष कुमार त्रिपाठी स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने YouTube channel S CSedupoint पर। तो आज मैं आपके सामने पुनः 2019 2019 बोर्ड परीक्षा में आए हुए आईयूपीएसी नाम, जैसा कि मैंने कल की क्लास में आपसे कहा था कि कल हम लोग आईयूपीएसी नामों का अध्ययन करेंगे, क्योंकि 2019 और 2018 का जो आया हुआ सवाल है उसका आंसर हम लोग पूरा कर चुके हैं। बाकी इसमें बची हैं कुछ रासायनिक अभिक्रियाएं जिनको हम लोग अगले दो दिनों में अध्ययन करने वाले हैं। आज हम लोग इस पाठ से आए हुए अर्थात रसायन विज्ञान भाग से आए हुए आईयूपीएसी नामों का अध्ययन करेंगे। तो आज की क्लास उनको बेहतर तरीके से समझ में आई होगी जिन्होंने आईयूपीएसी नाम अच्छे तरीके से पढ़ रखा है। और मैं उनके लिए भी बता दूं जो अभी नए नए आ रहे हैं, जो इन्होंने आईयूपीएसी नाम पढ़ा नहीं है, उनके लिए भी है कि वो आएँ और इसको देखें और अगर समझ में आता तो ठीक है, नहीं तो इसे लिख के याद कर लें, क्योंकि अब आपके पास समझने का टाइम नहीं बचा हुआ है। अब आप इसको रटिए, ये बात को ध्यान में रख लीजिएगा। चलिए तो लाइए शुरू करते हैं आज की क्लास हम लोग बिना देरी किए हुए। देखिए आज की क्लास का पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर दागा जा चुका है। एसिटल्डिहाइड का आईयूपीएसी नाम है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो मैंने आपको बता रखा था कि आप जितने भी यौगिक पढ़ रहे हैं सबके एक से लेकर तीन कार्बन तक, एक से लेके तीन कार्बन तक के यौगिकों के साधारण नाम याद रखिए। कौन से नाम याद रखिए? साधारण नाम याद रखिए। कुछ के साधारण नाम का तरीका भी मैंने बताया हुआ था और बाकी जिनके गुणों के आधार पे है उसका हम लोग कुछ नहीं कर सकते हैं, उसका आपको याद करना ही पड़ेगा। ठीक है, तो सबसे पहली चीज़ कि आपको ये जो एसिटल्डिहाइड दिख रहा है आपको इसे पकड़ना होगा और इसके नाम से इसके सूत्र को जानना होगा, क्योंकि ये इसका साधारण नाम है और जब तक आप इसके नाम से इसका फॉर्मूला नहीं जानेंगे तब तक ये सवाल आपका हल नहीं होगा। तो एसिटल्डिहाइड का सूत्र आपको याद होना चाहिए, जो कि होता है C H three C H O. क्या होता है जी? C H three C H O. अब बनाइए इसकी संरचना। क्या बनाएंगे आप? संरचना। तो संरचना कैसे बनेगी इसकी? दो तरीके से बनेगी। एक तो आप पहले देखिए एक सी है, फिर आपका दूसरा सी है, दोनों को एक बंध से जोड़ दीजिए क्योंकि दोनों जुड़ेंगे ही जुड़ेंगे। फिर इस कार्बन के पास देखिए तीन हाइड्रोजन है, तो इसके तीन हाइड्रोजन इसको दे दीजिए। अब बताइए एक कार्बन कितना बंध बनाता है? चार बनाता है। तो इस कार्बन के चार पूरे हो चुके हैं, हुए हैं कि नहीं हुए हैं? चार हो चुके हैं। कैसे? आप कहेंगे कैसे? तो मैं कहूँगा देखिए ऐसे, ध्यान दीजिएगा आप लोग। देखिए एक इधर हो गया, एक इधर हो गया, एक इधर और एक इधर, चार हो गया कि नहीं हो गया? ये बात को आप ध्यान में रख लीजिएगा। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे देखिएगा आप, इस कार्बन के पास H है फिर O है, तो H जो है एक बंध बनाता है लेकिन O जो है दो बंध बनाता है, ऐसे ध्यान दे लीजिएगा आप लोग। तो ये बन गया आपका पूरा का पूरा टोटल जो ग्रुप है, ये हो गया सी एच ओ ग्रुप। यही है आपका इसमें सफिक्स सेकंड, जिसे आप कहते हैं मुख्य क्रियात्मक समूह हो जाएगा। तो इसका नाम सबसे अंतिम में लिखा जाता है। और गिनती कहाँ से शुरू होगी, जरा कमेंट बॉक्स में तुरंत बोलिए तो। गिनती कहाँ से शुरू होगी बोलिए, मैं कमेंट बॉक्स देख रहा हूँ, जल्दी बोलिए कहाँ शुरू होगी। यहीं से शुरू होगी। ये हो जाएगा वन और इसके बगल वाला कार्बन टू, दो कार्बन है। बताइए क्या कोई प्रीफिक्स है इसमें? प्रीफिक्स मतलब जो गिनती में नहीं आया होता है, ऐसा कुछ नहीं है। इसकी संरचना को आप देखिए ऐसे भी कर सकते हैं, C H three single bond C H O. तो जब आपने गिनती करी तो इसका हो गया एक, इसका हो गया दो। तो नंबर एक की गिनती में ये आ गया जो कि सफिक्स सेकेंड है, नंबर दो की गिनती में ये आ गया। ये बात को ध्यान में रखिए। कोई छूटा क्या गिनती से? नहीं छूटा। हमारा नामकरण का क्रम क्या होता है? नामकरण का क्रम होता है P R S S. P R S S क्या होता है जी? Prefix, root word, suffix first, suffix second. ठीक है, ध्यान दीजिएगा, इसको याद कर लीजिए, पी आर एस एस। ठीक है, prefix, root word, suffix first और सफिक्स सेकंड। तो सबसे पहले आपको प्रीफिक्स लिखना होता है। क्या इसमें कहीं प्रीफिक्स है? नहीं है। अगर प्रीफिक्स नहीं है तो आप क्या लिखेंगे? Root word. रूट वर्ड जैसे मेथ, एथ, प्रोप, ब्यूट। तो कितने कार्बन है इसमें? दो हैं। तो क्या लगेगा इसका रूट वर्ड जी? लगेगा एथ। क्या लगेगा? एथ। और यहाँ बीच में कौन सा बॉन्ड दिख रहा है? सिंगल बॉन्ड दिख रहा है। बीच में कौन सा बॉन्ड दिख रहा है जी? सिंगल बॉन्ड दिख रहा है। तो अगर बीच में आपको सिंगल बॉन्ड दिख रहा है तो आप क्या करेंगे? लिखेंगे एन, ए एन ई, क्योंकि सफिक्स फर्स्ट, ये सफिक्स फर्स्ट जो है वही बताता है कि सिंगल बॉन्ड है कि डबल बॉन्ड है कि ट्रिपल बॉन्ड है, ये ध्यान में रखिएगा आप लोग। तो एन लगाने से पता चलता है सिंगल बॉन्ड, इन लगाने से पता चलता है डबल बॉन्ड और आइन लगाने से पता चलता है ट्रिपल बॉन्ड। देखिए जिन्होंने पढ़ा होगा वो तो इस चीज़ को फटाफट कर लेंगे, लेकिन जिनने नहीं पढ़ा है वो मेरी बात को एकदम ध्यान से सुने और इस चीज़ को देखते जाएं और इसको लिख लें अपनी कॉपी में, याद रख लीजिएगा। चलिए, तो आपने कर दिया एथ एन, लेकिन जैसे ही आपने एन लिखा और आपको यहाँ पे सी एच ओ का नाम लिखना था, क्योंकि ये आपका सफिक्स सेकेंड है, तो इसका नाम आपको क्या लिखना था? इसका नाम लिखना था आपको अल। क्या लिखना था जी? अल। तो जैसे ही आपको अल लिखना था, इसके ई को हटाना पड़ेगा। किसको हटाना पड़ेगा जी? यहाँ से आपको ई को हटाना पड़ेगा। आप ई को हटा देंगे, तो मैंने हटा दिया इसके ई को। अब जब मैंने ई को हटा दिया तो अब क्या होगा? अब मेरे पास बचेगा इसमें जोड़ने के लिए ऑप्शन अल। इसका नाम मैं क्या जोड़ूंगा? अब अल जोड़ूंगा। तो मैं एथ एन अल जोड़ दिया। तो इसका नाम मैं हिंदी में अगर लिखूं तो देखिए एथेनल, एथेनल। अगर यहाँ पे ओ एल होता तो एथेनॉल हो गया होता। तो कौन सा सही है? देखिए पहला ऑप्शन ही आपका एथेनॉल दे दिया है, आप कन्फ्यूजिया जाएंगे, एथेनॉल ही सही है, नहीं एथेनल सही है, एथेनल। अगर ओ एच रहता है तब ऑल होता है। तो क्या है इसमें का ऑप्शन सही? दूसरा नंबर ऑप्शन सही है। एसिटल्डिहाइड का आईयूपीएसी नाम क्या सही है? एथेनल सही है, ठीक है ना। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। लिखा हुआ है प्रोपेनॉल है, प्रोपेनॉल है। चलिए तो जरा इसका ऑपरेशन करते हैं। जिनको आंसर मालूम है फटाक से कमेंट बॉक्स में आंसर करें, तो तुरंत कमेंट बॉक्स में आंसर करिए, जल्दी से जल्दी करिए आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर, मैं देख रहा हूं क्या होगा ऑप्शन। चलिए जिन लोगों ने जवाब दिया बहुत बढ़िया, जिन्होंने नहीं जवाब दिया वो और कोशिश करें। तो मैं इसका ऑपरेशन करने का प्रयास करता हूं। सबसे पहले मैं इसको अलग अलग करता हूं। कैसे? देखिए इसमें लिखा है प्रोप एन और फिर ऑल, प्रोप एन ऑल, तीन शब्द इसमें लिखे हुए हैं। आप ऐसे इसको अलग कर दीजिएगा। कभी भी आपको हिंदी नाम दिखे तो पहले आप उसको अलग कर दीजिए। ऐसे ही पिछले वाले में आप देख लीजिए जरा, पिछले वाले में आपको लिखा था एथ एन अल, तो लिखिएगा एथ एन अल। तो ये एथ का मतलब दो कार्बन हो गया और एन का मतलब सिंगल बॉन्ड हो गया और अल का मतलब सी एच हो गया। ऐसे आप पकड़ लीजिएगा, ठीक है। इसमें देखिए जरा, मैंने कहा लिखेंगे प्रोप एन ऑल, तो मैंने कहा चलो पहले प्रोप बनाया जाए, प्रोप। तो प्रोप का मतलब होता है आपको तीन कार्बन बना देने हैं। कितने बना देने हैं? तीन। ये बात को आप ध्यान में रखिएगा। उसके बाद एन लगा, अर्थात सबके बीच सिंगल बॉन्ड लगा है तो उसको सिंगल ही रहने देंगे। फिर ऑल लगा है, ऑल का मतलब जुड़ता है ओ एच, लेकिन क्या इसकी कोई गिनती है क्या? नहीं है। तो आपको वो ऑल किसी किनारे पर जोड़ना पड़ेगा। जब गिनती नहीं है तो ऑल कहाँ पर जोड़ेंगे? किसी किनारे पर जोड़ेंगे। अब कार्बन की बची हुई संयोजकता को पूरा करिए आप हाइड्रोजन से। तो जरा इस कार्बन की बात करिए, इसने तो बेचारे ने अभी एक ही बनाया ही है, एक ही बनाया, इसीलिए ध्यान दीजिएगा आप लोग, इसके तीन खाली हैं, तो एक दो और नीचे तीन। हर जगह पे आप क्या लिखेंगे? हर जगह पे लिखेंगे आप हाइड्रोजन। फिर इसका देखिए, इधर एक बनाया, इधर एक बनाया, इसीलिए इसका कितना खाली है? दो खाली है, एक नीचे एक ऊपर, तो एक एच यहाँ दे दीजिए, एक एच यहाँ। इसका भी देखिए दो खाली है, एक नीचे एक ऊपर। तो फाइनली आपका टोटल आंसर क्या मिला जरा देखिए, मैं अलग कलम करता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। ये आपको मिला सी एच थ्री, ये आपको मिला सी एच टू, ये आपको मिला सी एच टू और ये आपको मिला ओ एच। तो जरा आगे चलिए, लिखिए इस बात को, C H three, C H two, C H two, O H, यही है आपका प्रोपेनॉल। लेकिन देखिए क्या कोई ऑप्शन में ऐसा दिख रहा है आपको? नहीं दिख रहा है। तो ज़रा इसको जोड़ लीजिए ना आप लोग, जोड़िए इसको फटाफट। कितने कार्बन टोटल? तीन। कितने हाइड्रोजन है यहाँ पे? तीन, दो, पाँच, दो, सात। सी थ्री एच सेवन और यहाँ पे क्या आ गया? ओ एच। यही है आपका प्रोपेनॉल। मैंने आपको बताया भी था C three H seven O H जो आपके नोट में लिखवाया गया था। C three H seven O H, option number चार सही है। कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर चार सही है। चलिए अगला देखिए, अब अगला आप लोग ऑपरेशन शुरू करिए। अगला ऑपरेशन शुरू होता है, क्या दिया हुआ है? प्रोपेन टू ऑल। देखिए कितना बढ़िया चीज़ है। क्या लिखा? पहला मैं थोड़ा सा इसको तोड़ के लिखता हूँ। प्रोप एन टू ऑल, कितनी खूबसूरत बात है। प्रोप लगा पहले, जोड़ देंगे आप तीन कार्बन, तीन कार्बन। एन लगा मतलब सभी सिंगल ही रहने देंगे बीच में, कहीं भी डबल करने का प्रयास नहीं करेंगे, सब आपका सिंगल ही रहने वाला है। टू पे लगा ऑल, तो गिनती करिए ना इसकी एक जगह से, एक दो तीन, तो आप टू पे लगा दीजिए ऑल मतलब ओ एच, चाहे नीचे लगाइए चाहे ऊपर। अब बाकी बची हुई संयोजकता को हाइड्रोजन से पूरा करिए, क्योंकि इसमें और कोई दिख ही नहीं रहा है, और कोई नहीं दिख रहा है। नाम से लिखने का तरीका मैं आपको बता रहा हूं। सबसे पहले आप रूट वर्ड पकड़ा करिए, फिर उतने कार्बन लाइन से जोड़कर गिनती कर दिया करिए, जैसे मैंने यहाँ पे किया। फिर उसके बाद आप सफिक्स फर्स्ट उसके आगे वाला पकड़िए, उसके आधार पे बॉन्ड लगा लीजिए बीच में, सभी सिंगल बॉन्ड है तो सिंगल ही लगा दीजिएगा। उसके बाद आप सफिक्स सेकंड पकड़िए और उसको दिए गए स्थान पर जोड़ दीजिए। अगर कोई स्थान नहीं दिया तो पहले स्थान पर जोड़ दीजिए, जैसा कि यहाँ पीछे वाले में हुआ था। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे ओ एच को हमने किस नंबर पर जोड़ा था? पहले नंबर पर जोड़ा था, क्योंकि यहाँ पे कोई गिनती नहीं दी गई थी, याद रख लीजिएगा आप लोग। चलिए तो आगे बढ़िए, देखिए और इधर क्या हुआ, दूसरे नंबर पे आपने इसको जोड़ दिया। अब आएंगे, कोई प्रीफिक्स है क्या इसमें? पीछे कोई प्रीफिक्स है? नहीं है, तो मत जोड़िए, बाकी बची हुई संयोजकता को हाइड्रोजन से पूरा कर दीजिए। जैसे अगर इस कार्बन की बात करें तो इसने यहाँ पे एक ही बंध बनाया है, बाकी तीन नहीं बनाया है, तो मैं इसके पास ऐसे तीन हाइड्रोजन लिख देता हूँ, याद रखिएगा। इसने भी पीछे एक बनाया, आगे नहीं बनाया, इसलिए इसके साथ भी तीन लिख देता हूँ। बीच वाले ने तीन बनाया, एक नहीं बनाया, बीच वाले के साथ एक लिख देता हूँ। ये आपका संरचना हो गया इसका, ऐसे ही बना के आपको छोड़ देना है, बस खत्म काम, प्रोपेन टू ऑल। चलिए बना लिया आपने इसको, हटाऊं मैं इसे। चलिए अब जरा आप लोग आगे की ओर देखिए, आगे बढ़िए जवानों, आगे बढ़ो। देखिए आता है आपका टू हाइड्रोक्सी प्रोपेनोइक अम्ल। तोड़िए जरा इसको पहले, फटाक से तोड़ना सीख जाएंगे तो हो जाएगा। टू हाइड्रोक्सी प्रोपेनोइक टू हाइड्रोक्सी प्रोपेनोइक अम्ल अम्ल। तो मैं इसे तोड़ूं, देखिए ये आपका जो है टू हाइड्रोक्सी तो रहेगा, इसको आप तोड़िए। मैं इसको यहाँ से मिटा के यहीं पे तोड़ देता हूँ। इसको आप कैसे तोड़ेंगे, इसको आप लिखेंगे प्रोप, प्रोप के बाद आप लिखेंगे एन, फिर लिखेंगे ओइक अम्ल, ओइक अम्ल। ये आपने तोड़ तोड़ कर इसको लिख दिया। तो देख लीजिए, पहले जरा आप इसका ऑपरेशन कर लीजिए कि इसमें कौन कौन क्या है। ये जो टू हाइड्रोक्सी, इसकी बात छोड़िए, पहले जो इसमें प्रोप लिखा गया वो क्या है, ये है रूट वर्ड। क्या है, रूट वर्ड। प्रोप के बाद जो एन लिखा गया ये क्या है, ये है आपका सफिक्स फर्स्ट। और ये जो ओइक अम्ल लिखा गया ये आपका क्या है, ये है सफिक्स सेकेंड। तो ये जो बचा ये क्या है, प्रीफिक्स है। तो जब भी मैंने कहा आप नाम से संरचना बनाइए, मेरी बातों को ध्यान से सुनते जाइएगा, नाम से संरचना बनाइए तो आप नंबर एक पर पकड़िए रूट वर्ड को। किसको, रूट वर्ड को। नंबर दो पर पकड़िए सफिक्स फर्स्ट को, नंबर तीन पर पकड़िए सफिक्स सेकंड को, नंबर चार पर पकड़िए प्रीफिक्स को, और आपका पांचवा नंबर बचेगा बची हुई संयोजकता को हाइड्रोजन से पूरा कर दीजिए। किससे पूरा कर दीजिए, हाइड्रोजन से पूरा कर दीजिए। ये आपका संरचना बनके तैयार हो जाएगी। तो मैं देखता हूं जरा, प्रोप लेने के बाद मैं बनाता हूं तीन कार्बन। कितना कार्बन बनाता हूं, तीन कार्बन हो जाएगा ना, याद रखिएगा। और मैं इसकी गिनती भी कर देता हूं, वन टू और थ्री। चलिए फिर आगे देखिए जरा, लगा है आपका यहाँ पे एन, क्या लगा है, एन। अगर एन लगा तो सारे सिंगल बॉन्ड रहेंगे, देखिए सिंगल बॉन्ड बीच में दिख भी रहे हैं, हो जाएगा। फिर देखिए आप लोग, आपको जोड़ना है ओइक अम्ल। तो ओइक अम्ल का संरचना सूत्र बताइए तो सी ओ ओ एच। किस नंबर पे जुड़ेगा जी वो, कोई गिनती लगी है क्या ओइक अम्ल के साथ, तो किस नंबर पर जुड़ेगा, पहले नंबर पर। तो लाइए मैं पहले नंबर पर जरा सी ओ एच जोड़ने का प्रयास करता हूं। तो मैंने जोड़ दिया पहले नंबर पर सी ओ एच, ठीक है। अब उसके बाद और देखिए, अब बचा आपका प्रीफिक्स, यहाँ पे आपका बचा प्रीफिक्स क्या है, टू पे हाइड्रोक्सी। हाइड्रोक्सी को आप किससे प्रदर्शित करते हैं, ओ एच से प्रदर्शित करते हैं। ओ एच जब सफिक्स सेकंड होता है तो ऑल होता है, परंतु प्रीफिक्स होता है तो हाइड्रोक्सी होता है। तो दूसरे नंबर पे आपने ओ एच जोड़ दिया, बाकी बची हुई संयोजकता को आप हाइड्रोजन से पूरा करिए। सी एच थ्री यहाँ पे, सी एच यहाँ पे टू, ये हो गया आपका नाम। क्या मैंने कोई गलती की क्या यहाँ पे? जिनको आ रहा होगा जरा मुझे कमेंट करके बताएंगे क्या मैंने कोई गलती की है क्या? हम्म, अगर मैंने कोई गलती नहीं की है तो जरा आप इसका एक बार आईयूपीएसी नाम लिखिए और अपनी कॉपी में फटाक से कमेंट बॉक्स में बताइए तुरंत मुझे। जल्दी से लिखिए एक सेकंड के अंदर इसका नाम, जल्दी लिखिए जल्दी।
देखा जाए, अगर आप इसका नाम लिखेंगे तो आपने कहा था सी ओ एच समूह के कार्बन से गिनती करनी है, तो एक दो तीन चार, तब तो इसका हो गया थ्री पे हाइड्रोक्सी, फिर आपका आया ब्यूट और फिर एन ओइक एसिड। ये कहाँ, ये तो उल्टा हो गया जी मामला। इसमें तो था आपका टू हाइड्रोक्सी प्रोपेनोइक एसिड, लेकिन वहाँ पे हो गया थ्री हाइड्रोक्सी ब्यूटेनोइक एसिड। तो कुछ गलती हुई क्या? हाँ, एक बहुत ज़बरदस्त गलती हुई है। देखिए, आपने कहा कि जब गिनती करेंगे तो सी ओ एच से करेंगे, लेकिन जब जोड़ रहे थे तो सी से अलग आपने इसको क्यों जोड़ा? ध्यान दीजिएगा आप लोग। इसका मतलब इसी कार्बन को सी ओ एच बनाना चाहिए था, इसी कार्बन को सी ओ एच बनाना चाहिए था। तो अब जरा देखिए संरचना, एक कार्बन, दो कार्बन और तीन कार्बन, ठीक है। अब इसकी गिनती करिए, एक, दो और तीन, और आपको दिखा अब ओइक अम्ल। क्या दिखा? ओइक अम्ल दिखा, जो कि किस नंबर पर है? पहले नंबर पर, क्योंकि इसकी कोई गिनती नहीं होती है। अगर पहले पे है ना तो आप ऐसे सी ओ एच मत जोड़िएगा, याद कर लीजिए। यहाँ से इसके बाद सी ओ एच जोड़कर बहुत बड़ी गलती मत करिएगा, आप उसी को बनाइएगा, उसी कार्बन को सी ओ एच बनाइएगा जिससे आपने गिनती प्रारंभ की थी। तो इसी को आप लिख दीजिए सी ओ ओ एच, दिख रहा है ना, याद रखिएगा। अब बताइए, इसको तो आपने जोड़ दिया, प्रेफिक्स जरा देखिए क्या था, प्रेफिक्स था आपका टू पे हाइड्रोक्सी, प्रेफिक्स था टू पे हाइड्रोक्सी, तो उसको जोड़ लीजिए दूसरे नंबर पे हाइड्रोक्सी, यहाँ है दूसरे नंबर पे हाइड्रोक्सी मतलब ओ एच, याद भी होना चाहिए नाम से आपको। अब बाकी बची हुई संयोजकता को हाइड्रोजन से पूरा कर दीजिए, तो तीसरे कार्बन की तीन संयोजकताएं बची हैं, तीन हाइड्रोजन लिख दीजिए, इसका एक लिख दीजिए, ये आपका हो गया टू हाइड्रोक्सी प्रोपेनोइक अम्ल की संरचना। ये बात को ध्यान में रखिएगा। इसी को हम लोग लैक्टिक अम्ल भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लैक्टिक अम्ल बोलते हैं, जो कि दही में पाया जाता है। ये बात को ध्यान में रख लीजिएगा। चलिए तो आगे चला जाए, अगले सवाल पे चलते हैं। यहाँ पर ये सवाल है, इसमें से दो सवाल आपको आने चाहिए। कितने सवाल? दो सवाल, एक ये वाला और एक ये वाला। ये जरा आप लोग होमवर्क करके मुझे बताएंगे, होमवर्क करके मुझे बताएंगे आप लोग, ठीक है। बाकी के दोनों रिएक्शंस अभी हम लोग जब इन दोनों यौगिकों को पढ़ेंगे, एथेनॉल और एथिल अल्कोहल और एसिटिक अम्ल को, तो हम लोग वहाँ पे देख लेंगे, ठीक है, ध्यान दीजिएगा आप लोग। चलिए जरा अगले वाले पे चलते हैं, फिर से वही कहानी आ गई। एसिटल्डिहाइड का आईयूपीएसी नाम क्या है? एथेनॉल है, ये तो मैं करा चुका हूँ, लगता है क्वेश्चन रिपीट हो गया। चलिए यहाँ पे आ जाइए अब।
इनके आईयूपीएसी नाम झोंकिए फटाफट फटाफट झोंकिए। चलिए तो पहला आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है C H three C O C H three. तो मैंने कहा जरा इसकी संरचना बनाओ बाबू बसाए, क्या होगा इसकी संरचना? मैंने बताया था ना, क्या बताया था मैंने कि अगर ये सी ओ दिखता है तो इसका मतलब है कि वो सी डबल बॉन्ड ओ है। क्या है वो? सी डबल बॉन्ड ओ है। ये बात को आप ध्यान में रख लेंगे। और उसके इधर एक सी एच थ्री जुड़ा है और उसके इधर एक सी एच थ्री जुड़ा हुआ है। जरा हमको बताइए गिनतियाँ कहाँ से करेंगे आप इसकी? बोलिए बोलिए बोलिए, किसी किनारे से कर लेंगे क्या? तो सही जवाब है आपका। चलिए, एक दो तीन, तो ये क्या है आपका? यही तो है क्रियात्मक समूह, जो कि बनने वाला है सफिक्स सेकेंड, और इसका सफिक्स सेकेंड नाम जो होता है वो होता है ओन। क्या होता है जी? ओ एन ई, ओन होता है। तो आप बताइए कोई प्रीफिक्स छूटा क्या इसमें? नहीं छूटा। तो जब प्रीफिक्स नहीं है तो रूट वर्ड लिखेंगे। कितने कार्बन? तीन। क्या हो गया? प्रोप। सभी सिंगल बॉन्ड है ना यहाँ, यहाँ, इसलिए एन लगाइए। ई हटा दिया जाएगा। क्या हटा दिया जाएगा? ई हटा दिया जाएगा। तो देखिए मैंने कहा चलो बच्चा ई हटा दो, तो आपने कहा क्या करेंगे फिर? तो मैंने कहा कि उसी ओन को जोड़ो, उसके बाद किस नंबर पर जोड़ो? दूसरे नंबर पर जोड़ो। तो propane two one, propane two one. मैंने कहा था आप इसका नाम हटा भी सकते हैं दो गिनती, क्योंकि फिक्स है, दूसरे नंबर पे ही ये रहता है। चलिए, तो इस तरह से आपने पहले वाले यौगिक का आईयूपीएसी नाम देख लिया। अब हम लोग आते हैं दूसरे वाले यौगिक के आईयूपीएसी नाम पर। दूसरा आपका क्या है? बहुत आसान सवाल दूसरा वाला है, C two H five O H. कैसे बनाएं इसको हम लोग? सी टू है ना, तो दो कार्बन ऐसे जोड़ लीजिए, फिर उसके बाद ओ एच है ना, तो किसी एक पर ओ एच जोड़ दीजिए, बाकी हाइड्रोजन है तो बची हुई संयोजकताओं को किससे पूरा कर लीजिए? हाइड्रोजन से पूरा कर लीजिए। ये हो गया आपकी संरचना, ठीक है। या इसी को आप ऐसे भी लिख सकते हैं सी एच थ्री, क्योंकि देखिए यहाँ पे ज़रा देखिए, यहाँ पे ये आपका है सी एच थ्री, फिर उसके बाद आप लिख लीजिए सी एच टू, फिर उसके बाद आप लिख लीजिए ओ एच। ये ध्यान में रखेंगे। तो गिनती ज़रा कहाँ से करें ये बताइए मुझे आप लोग, गिनती कहाँ से करें हम लोग? गिनती कहाँ से करें? गिनती तो ओ एच समूह के कार्बन से ही होनी है ना इस बार, क्योंकि यही बच्चा क्या है, सफिक्स सेकेंड है।
क्या है सफिक्स? सेकंड है, तो इसके पास वाले कार्बन से गिनती करेंगे तो एक, दो। अब बताइए कोई प्रीफिक्स छूटा क्या? नहीं छूटा, तो लिख देंगे आप लोग एथ। क्या लिख देंगे? एथ। सभी सिंगल बॉन्ड है एन, ई हटा देंगे और सीधे ओ एच का नाम ऑल लिख देंगे। अगर ये ऑल किसी और नंबर पर होता पहले की जगह तो उसका स्थान भी लिखते, लेकिन आप इसमें देखेंगे कि ये बेचारा पहले नंबर पर ही दिख रहा है, ये नंबर एक कार्बन है, इसी के पास ओ एच है, इसीलिए ऐसा हुआ नहीं। ठीक है, तो आपने इसका नाम देख लिया, एथेनॉल है। एथेनॉल क्या है? एथेनॉल। अगर मैं हिंदी में लिखूं तो इसका नाम है एथेनॉल, ध्यान दीजिएगा, एथेनॉल हो जाएगा, याद रखिए। चलिए, तो आज की क्लास का अगला सवाल हमारी स्क्रीन पर आ रहा है। निम्नलिखित यौगिकों के आईयूपीएसी नाम लिखिए। झोंक दीजिए फटाक से, क्या आने वाला है इसका आईयूपीएसी नाम। ये तो बेचारा है फॉर्मल्डिहाइड, जरा सूत्र बताइए इसका, तुरंत बोलिए, कमेंट बॉक्स में बोलिए फॉर्मूला, जल्दी बोलिए, क्या देख रहे हैं आप लोग बैठ के, जल्दी बोलिए। तो इसका फॉर्मूला है H C H O. Direct नाम लिखने का प्रयास किया जाए। देखिए कितने कार्बन है इसमें, केवल एक, तो गिनती केवल एक की हो जाएगी। कोई छूटा क्या गिनती से? नहीं। क्यों नहीं छूटा? क्योंकि जो सी एच ओ है यही तो हमारा है सफिक्स सेकंड। क्या है? सफिक्स सेकंड है। तो बताइए कोई प्रीफिक्स है? नहीं है। सीधे रूट वर्ड लिखिए। एक कार्बन की आपने गिनती की है तो लिख देंगे मेथ, और सभी सिंगल बॉन्ड है क्योंकि अकेला ही है तो सिंगल ही रहेगा, एन, और यहाँ पे हो गया अल, तो हिंदी में आप इसको लिखेंगे मेथेनल। क्या लिखेंगे आप? मेथेनल। फिर मैं अगर बात करूँ यहाँ पे कि जो आपका सी एच ओ ग्रुप है इसकी संरचना अगर बनाना चाहें तो आपको ऐसे बनाना पड़ेगा फॉर्मल्डिहाइड की संरचना, जिसकी बात हमने की थी, और इसी को हमने कहा था कि ये सी एच ओ ग्रुप है आपका, इसी से तो फॉर्मल्डिहाइड बना हुआ है। याद रखिएगा फॉर्मल्डिहाइड का जो नाम है वो मेथेनल है, याद होना चाहिए आपको। चलिए तो आज की क्लास का अगला सवाल देखते हैं हम लोग। आपकी स्क्रीन पर अभी टिमटिमा रहा है वो एसीटिक अम्ल का आईयूपीएसी नाम बताना है। तो जरा मुझे एसीटिक अम्ल का सूत्र तो बता दीजिए, क्या है? C H three C O O H. तो इसकी संरचना बनानी है तो एक कार्बन, दो कार्बन, इसके पास तीन हाइड्रोजन, इसके पास तीन हाइड्रोजन, इसके पास एक है डबल बॉन्ड ओ और एक है सिंगल बॉन्ड ओ एच। ये इसी सी ओ एच से बन गया आपका कार्बोक्सिलिक अम्ल, जो कि है आपका सफिक्स सेकेंड। इसका नाम बताएंगे क्या आप लोग, क्या नाम लगता है इसका? इसका नाम लिखा जाता है ओइक एसिड। क्या नाम लिखा जाता है? ओइक एसिड लिखा जाता है। गिनती करेंगे क्या, कहाँ से करेंगे गिनती आप लोग? इसी सी ओ एच समूह के कार्बन से करेंगे। तो एक और दो हो गया, प्रीफिक्स कोई छूटा नहीं। सीधे सीधे आप लिखेंगे एथ, सभी सिंगल बॉन्ड तो एन, और अंतिम में क्या जोड़ देंगे? ओइक, और आगे क्या आ गया?
एसिड, ओइक एसिड हो जाएगा ना, ये बात को ध्यान में रख लेंगे। चलिए आगे बढ़े हम लोग। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। ये रिएक्शन है आपका एथेनोइक अम्ल सोडियम कार्बोनेट से क्रिया करता है, इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। जरा आप लोग अपना दिमाग लगाइए इसमें, क्योंकि ये आसान रिएक्शन है। ये जो अम्ल क्षारक लवण में आपने पढ़ा था ना, वैसा ही रिएक्शन है ये। थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे आप कर लेंगे, मैं कल बताऊंगा आपको। यहाँ पर आपको आईयूपीएसी नाम दिख रहा है, यहाँ पर देखिए ऐसे लिखा हुआ है सी एच थ्री। अब आगे कोई बंध नहीं लगाया है इसलिए हम सिंगल बॉन्ड लगा देंगे। फिर यहाँ भी कोई बंध नहीं लगाया, सिंगल बॉन्ड लगा देंगे, और यहाँ पे तीन बंध लगाया, सी एच लगा देंगे। चलिए ज़रा बताइए गिनती किधर से होगी? इधर से त्रिबंध नज़दीक आएगा क्योंकि यही है त्रिबंध इसमें, तो एक दो तीन और चार इधर से गिनती हो गई। बताइए कोई ऐसा है जो गिनती छूटा क्या? नहीं, इसीलिए सीधे सीधे रूट वर्ड, रूट वर्ड क्या लिखा जाएगा जी? ब्यूट। किस नंबर पे आइन है? एक नंबर पे आइन है, तो one yne, but one yne, अर्थात ब्यूटाइन भी इसे बोलते हैं, ब्यूटाइन हो जाएगा ना। ये बात को ध्यान में रखिएगा। चलिए अब देखिए आप लोग अगला वाला, अगला है आपका सी एच थ्री, फिर single bond C H two, और जो आपका सी ओ दिख रहा था सी ओ, ये आपका इंपॉर्टेंट है, पेंटेनोन टू नाम दे के पूछा गया है इसको। तो फिर जैसे ही सी आपने लिखा, ओ जो है वो डबल बॉन्ड में ऊपर भाग जाएगा, और इधर आपका मिलेगा सी एच टू और फिर single bond C H three. कहाँ से गिनती करें ज़रा मुझे बता दीजिए। तो आपने कहा किसी किनारे से करें, लीजिए मैंने कर दिया इस किनारे से। ये जो आपका है क्या है? सफिक्स सेकंड है, इसीलिए इसका नाम अंतिम में लिखा जाएगा ओन। क्या लिखा जाएगा? ओन लिखा जाएगा। लिख तो दिया आपने, बताइए कोई प्रीफिक्स इसमें नहीं है, तो आपने लिखा पेंट, सभी सिंगल बॉन्ड, एन ई हटा देंगे और थ्री पे हो गया आपका ओन, थ्री पे हो गया आपका ओन। या आप तो चाहिए इसको लिख सकते हैं आप लोग पेंट एन ओन, उसके बाद लास्ट में लिख दीजिए थ्री। मैंने आपको बोला था कि गिनती को आप बाहर कर सकते हैं। तो ये रहे आपके 2019 बोर्ड परीक्षा में पूछे गए सबके सब आईयूपीएसी नाम। तो आपने देखा होगा कितने आसान आईयूपीएसी नाम पूछे गए हैं, लेकिन आसान उसी को लगे होंगे जिनने सारे नियम और कानून लिखे होंगे। ये बात को ध्यान में रखिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं कल की क्लास में। आपके लिए जाते जाते मैं एक होमवर्क छोड़े जा रहा हूँ, हाइड्रोकार्बन की दहन अभिक्रिया क्या होती है, आप जरा इस पर कुछ पॉइंट लिखकर मुझे बताने का प्रयास करिएगा। कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा कि हाइड्रोकार्बन की दहन अभिक्रिया होती क्या है। और मेरा आपसे एक निवेदन है कि ज़रा इस क्लास को लाइव देखा करिए सभी लोग, क्योंकि लाइव देखेंगे तो एक अलग की फीलिंग रहती है और मैं आपके सवालों का जवाब भी दे पाता हूँ, और हमारा लोग का जो क्लास है वो ट्रेंडिंग में भी आने लगेगा, जिससे इस पर लोग इंटरेस्ट दिखाने लगेंगे, ठीक है ना।
तो चलिए, आपका मन है, आप जैसा करिए, लेकिन मैं आपसे एक बात बोलना चाहता था, मैंने बोल दिया। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे कल की क्लास में। टाटा, बाय बाय। पढ़ते रहिए, साथ में पढ़ाते भी रहिए, हंसते रहिए और साथ में हंसाते भी रहिए। चलिए, गुड बाय।